Hello friends and welcome back. पिछले वीडियो में हम लोगों ने Consumer Protection Act के बारे में स्टार्ट किया था। ज्यादा कोई प्रोविजन कवर नहीं किया था। बेसिक हम लोग ने एक्सटेंड किया था सेक्शन वन के अंदर। सेक्शन टू में हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस करी थी और उसके बाद मैंने आपको एक महत्वपूर्ण चीज बताई थी जो कि है कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल। ये तीन तरीके की काउंसिल, तीन लेवल पर काउंसिल बनाई गई है इस एक्ट के अंदर। और मैंने आपको बताया था जो 1986 का जो एक्ट है उसमें ये प्रोटेक्शन काउंसिल की कोई भी चर्चा नहीं थी। इसे 2019 के एक्ट में ऐड किया गया है और तीन लेवल पर ये काउंसिल बनाई गई है। सबसे पहले राष्ट्रीय स्तर पर, नेशनल लेवल, दूसरे लेवल पर हम स्टेट लेवल पर, राज्य स्तर पर, और तीसरे में हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ये बात करते हैं। ठीक है, ये तीनों लेवल पर बात करते हैं। ये काउंसिल का क्या काम था? सिर्फ और सिर्फ एक मेजर काम है, और वो काम क्या करना है कि ऐसे कोई भी इंटरेस्ट हो जहां पर कंज्यूमर के वेलफेयर की बात आए, कंज्यूमर के अधिकारों के बारे में बात आए, वो सारे के बारे में ये एक एडवाइजरी बॉडी का रोल प्ले करती है। और ये सरकार को, ये जितने भी एनजीओस हैं, इन लोगों को क्या देती है? रिकमेंडेशन देती है कि भैया यहां पर प्रॉब्लम है, यहां पर कंज्यूमर के अधिकारों का हनन हो रहा है, इस वजह से उपभोक्ता अधिकारों में आप ये परिवर्तन लाएं। ये मुख्यतः सरकार को ये सब एडवाइस देती है, लोगों को जागरूकता फैलाती है। ठीक है, तो मेजर यही प्रोविजंस हमने डील किया था। अब हम आगे बात करेंगे इसी के अंदर। तो अगला जो चैप्टर है इसमें वो है Central Consumer Protection Authority. ये भी जो है इसे हम सीसीपीए के नाम से आप देखोगे इसे बोला गया है, यानी कि केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण। ये जो अथॉरिटी है इसे सीसीपीए बोला गया है। ये भी 2019 के एक्ट के अंदर ही बनाई गई है। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसका काम जो था सिर्फ और सिर्फ एडवाइजरी नेचर था, लेकिन ये जो अथॉरिटी है इसका काम ज्यादा है। इसे हम देखेंगे आ, सबसे पहले सेक्शन 10 के अंदर बनाया गया है, तो ये सेक्शन 10 आपको ध्यान में रहना चाहिए। स्टैब्लिशमेंट ऑफ सीसीपीए, ठीक है, इसका स्टैब्लिशमेंट होगा। कौन करेगा इसका स्टैब्लिशमेंट? सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी कि केंद्रीय सरकार इसका स्टैब्लिशमेंट करेगी। जैसे हमने बाकी में देखा था वैसे यहां पर भी एक चेयरपर्सन रहेगा जिसे चीफ कमिश्नर के नाम से बोला जाएगा, और साथ ही साथ कुछ और मेंबर्स रहेंगे जो मेनली अदर कमिश्नर्स रहेंगे। जितना भी मेजर एडमिनिस्ट्रेटिव प्रशासनिक काम है, जनरल मेंटेनेंस का काम है, जनरल सुपरविजन का काम है, वो कौन करेगा? चीफ कमिश्नर, यानी कि मुख्य आयोग, ये जो है इसमें काम करेंगे। इन दोनों की नियुक्ति कैसे होगी? सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट इनकी नियुक्ति करेगी। जितनी भी टर्म्स एंड कंडीशंस है इनकी नियुक्ति की, वो कौन डिसाइड करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट ही डिसाइड करेगा। ठीक है, अब इसका जो हेडक्वार्टर है वो एनसीआर रीजन यानी कि दिल्ली, अ, नेशनल कैपिटल रीजन में रहेगा, और साथ ही साथ कोई भी रीजनल ऑफिस सेटअप करना है तो वो रीजनल ऑफिस क्या, कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट की मदद से ये सेट किया जा सकता है। बात समझ में आई? सिंपल सी बात है, कोई भी नहीं। अब इसका सीसीपीए का क्या, क्या काम है? ये जो जितने भी रूल्स बनते हैं, जो भी रेगुलेशन वाला मैटर आता है, वो कंज्यूमर राइट्स के बारे में वो कौन रेगुलेट करता है? सीसीपीए। ये सीसीपीए को हम आगे देखेंगे सेंट्रल अथॉरिटी के नाम से भी हम आगे इसको शॉर्ट में बोलेंगे। तो जितने भी यदि कोई ऐसे रूल बनाए गए जैसे कि जिससे कि कंज्यूमर के अधिकारों का हनन हो, उपभोक्ता अधिकार का हनन हो, वायलेशन ऑफ कंज्यूमर राइट्स, या फिर आपको कोई भी ऐसा कदम लेना पड़े इस अथॉरिटी को जिससे कि कंज्यूमर राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके, तो वो आगे चल के ऐसे स्टेप ले सकता है। ऐसे कोई भी एडवर्टाइजमेंट है जो गलत इंफॉर्मेशन दे रहा है, इंफॉर्मेशन को कंसील कर रहा है, तो वो सारे मैटर को ये उठा सकता है। साथ ही साथ कोई भी अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस, हमने देखा था कल अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस क्या होती है, जो प्राइस को गलत बताती है, सप्लाई को अल्टर करती है, या कंज्यूमर को किसी दूसरे प्रोडक्ट की ओर, आ, प्रेरित करती है, इंसेंटिव देती है। तो ऐसी कोई भी अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस की कंप्लेन आती है सेंट्रल, आ, अथॉरिटी को, सीसीपीए को, या खुद से कंप्लेन आती है, सबसे पहली बात, या फिर ये खुद ब खुद, याद कीजिए हमने एक टर्म पढ़ा था सुओ मोटो। सुओ मोटो क्या? स्वयं, स्वयं के अधिकारों के अंदर ये इस मैटर को उठा सकता है और कंज्यूमर राइट्स के इशू को ले सकता है। बात समझ में आई? ठीक है, तो ये ले सकता है। इसके बाद जितने भी इसके जो क्वालिफिकेशन है, जो हम चीफ कमिश्नर की बात करें या अदर कमिश्नर जो भी मेंबर हैं, वो कौन डिसाइड करेगा? हमेशा और हमेशा केंद्रीय सरकार रूल बना के डिसाइड करेगा। लेकिन रूल बुक याद कीजिए जो हम पुराने एक्ट में पढ़ते आ रहे हैं, एक बार कोई भी पावर दे दिया गया, सैलरी दे दी गई, सुख सुविधाएँ दे दी गई, जैसे कि मैंने आपको बता दिया था कि जैसे मान लीजिए पांच ऑफ, पांच, आ, बेसिकली लोगों को नियुक्ति मिली, पांच, आ, सर्वेंट मिले इन्हें, ठीक है, कि भैया हम आपकी सेवा में पांच सर्वेंट रख रहे हैं, तो फ्यूचर में ये पांच सर्वेंट को गिरा के दो सर्वेंट नहीं किया जा सकता। ये मैंने आपको बताया था। ये इसलिए किया जा सकता है ताकि कोई भी कमिश्नर या चीफ कमिश्नर जब जॉब में अपना काम करे तो केंद्रीय सरकार उसे कोअर्स करके उस पर दबाव ना डाले कि हम तुम्हारी सुख सुविधाएँ ले लेंगे, सैलरी कम कर देंगे। इसी वजह से जो भी टर्म्स एंड कंडीशन में ये मेंबर्स जो हैं ज्वाइन करते हैं ऑफिस, वो क्या रहती है, वो कंडीशन कभी भी नैरो डाउन नहीं की जा सकती। It can not be move to the disadvantage of these appointed people. ठीक है, ये पहले भी हमने पढ़ा है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, यदि कोई वैकेंसी रहेगी क्या होगा? जैसे कि मैंने आप, जैसे कोई भी प्रोसेस होता है, देखिए जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन में एक हेड है, मान लीजिए उस हेड को हम चेयरपर्सन बोल देते हैं, और बाकी जो है मेंबर्स हैं। तो आप देखोगे हमेशा और हमेशा कोई भी संवैधानिक ऑर्गेनाइजेशन है, कोई भी कानून के द्वारा स्थापित ऑर्गेनाइजेशन है, ऐसे सभी संगठन में एक रूल लगता है। मान लीजिए इस संगठन ने कोई डिसीजन लिया और इसका कोई मेंबर मौजूद नहीं है, तो बाद में ये चीज को कोर्ट में नहीं बोला जा सकता क्योंकि सारे मेंबर मौजूद नहीं थे, इस वजह से ये डिसीजन इनवैलिडेट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं बोला जा सकता। ये आप देखोगे सारी की सारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए ऐसा ही रूल बनाया गया है, चाहे वो जीएसटी काउंसिल हो, चाहे कोई भी अदर संवैधानिक बॉडी है जो हम पॉलिटी में डिटेल में पढ़ेंगे। तो कभी भी कोई भी सीट खाली हो, उसकी वजह से जो डिसीजन लिया गया हो उसमें कोई भी अंतर नहीं आएगा। रिक्त आदि से केंद्रीय प्राधिकरण की कार्यवाही अमान्य नहीं होगी। बात समझ में आई? या फिर मान लीजिए कोई मेंबर की नियुक्ति हुई या चेयरपर्सन की नियुक्ति हुई, नियुक्ति हुई, बाद में पता चला ये पर्सन क्वालिफाइड नहीं था, गलत तरीके से नियुक्त हो गया, तो भी उसके फैसले खारिज नहीं होंगे। वो जो डिसीजन लिया गया वो क्या रहेगा, वो मान्य ही माना जाएगा। ठीक है, सिंपल। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपॉइंटमेंट ऑफ ऑफिसर्स। अब देखो क्या होता है, एक्सपर्ट्स, प्रोफेशनल्स। देखो ये जो सेंट्रल अथॉरिटी रही, ठीक है, सीसीपीए जो अथॉरिटी रही, ये क्या कर सकती है, अन्य अधिकारों को भी अपॉइंट कर सकती है, नियुक्त कर सकती है। कौन से अधिकारी? विशेषज्ञों को नियुक्त कर सकती है। तो कौन नियुक्त करेगा? सीसीपीए को अथॉरिटी दी गई है, लेकिन उसको किसकी परमिशन लेनी पड़ेगी? सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ेगी। उन्हें क्या करना पड़ेगा? जितने भी ऑफिसर्स वो चाहें वो अपॉइंट कर सकते हैं, लेकिन सेंट्रल अथॉरिटी जो है फाइनली डिसाइड करती है कितने लोगों को अपॉइंट करना है और कौन-कौन से फील्ड में एक्सपर्ट होना चाहिए। तो इसमें बड़ी ल-, लंबी चौड़ी लिस्ट दी गई है कि जैसे जो भी पर्सन जो विशेषज्ञ अपॉइंट किया जाएगा वो या तो इंजीनियरिंग में एक्सपर्ट हो, मेडिकल में एक्सपर्ट हो, उपभोक्तावादी जो भी नीति बनाने में एक्सपर्ट हो, लॉ, इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र में, कानून में, या फिर प्रोडक्ट की safety, commerce, food safety, health, या फिर म-, आ, जो उपभोक्ता के अधिकार या वेलफेयर, इनके बारे में वो स्पेशल नॉलेज रखता हो, तब क्या हो सकता है, उसे उस फील्ड का एक्सपर्ट माना जा सकता है। और सेंट्रल अथॉरिटी क्या कर सकती है, उसे एक्सपर्ट की तरह अपनी बॉडी में अपॉइंट कर सकती है। क्यों? क्योंकि ये जो अथॉरिटी है इसको बहुत बड़ा पावर दिया गया है। क्या पावर दिया गया है कि ये कंज्यूमर के सारे के सारे अधिकारों के बारे में बात करेगा। तो जब बात करेगा तो क्या होगा, वो ये सारे मुद्दे को उठा सकता है। ठीक है, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है इन्वेस्टिगेशन विंग। फिर क्या होगा, कभी भी कोई मामला सामने आया, जैसे कि आपने सुना होगा मैगी का केस सामने आया था कुछ समय पहले 2018-19 में कि मैगी में कोई केमिकल मिलता है एमएसजी, उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम आती है। अब ऐसा कोई फ्यूचर में केस आएगा तो क्या कर सकता है सीसीपीए, क्या करेगा, एक इन्वेस्टिगेशन विंग, एक जांच की विंग बना सकता है। और इस जांच विंग को कौन हेड करेगा, डायरेक्टर जनरल, महानिदेशक हेड करेगा। और ये क्या करेगा, ये जो भी कामकाज दिया गया है उस कामकाज को एक समय सीमा के अंदर पेश करेगा, इन्वेस्टिगेट करेगा, इंक्वायरी करेगा और उसके बाद वो क्या करेगा, एक रिपोर्ट पेश करेगा। रिपोर्ट किसको पेश करेगा, हम देखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पेश कर सकता है। आमतौर पर सेंट्रल गवर्नमेंट को कैसे जाता है, ये देखो, ये जो इन्वेस्टिगेशन विंग आती है, ऐसे नीचे से करते हैं, इन्वेस्टिगेशन विंग जो है ये किसके द्वारा अपॉइंटेड रहती है, सेंट्रल अथॉरिटी के द्वारा। तो जब ये रिपोर्ट पेश करता है तो ये सेंट्रल अथॉरिटी को पेश करता है आमतौर पर, और उसके जरिए ये केंद्रीय सरकार को रिपोर्ट जाती है। इस तरीके से ये रिपोर्ट पेश किया जाता है। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ और लोगों को भी अपॉइंट कर सकता है जो इस केस में हेल्प कर सके। बात समझ में आई, ताकि इन्वेस्टिगेशन सही तरीके से कैरी हो सके और डिटेल लेवल पर इन्वेस्टिगेशन हो सके। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे नेक्स्ट प्रोविजन की, पावर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। अब डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का बहुत विशेष पावर होती है। अब ये क्या पावर होती है, सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को कोई भी यदि क्या मिले, कंप्लेंट मिले या फिर कहीं से ऑर्डर मिले, ऑर्डर किससे मिलेगा, सेंट्रल अथॉरिटी से ऑर्डर मिला, या कोई उड़ती उड़ती खबर आई कि भैया कुछ तो गड़बड़ चल रहा है इस डिपार्टमेंट में, तो क्या करेगा कलेक्टर, एक इंक्वायरी करेगा। इंक्वायरी करने के बाद वो रिपोर्ट सबमिट करेगा। वो रिपोर्ट किसे सबमिट करेगा, या तो सीसीपीए सेंट्रल अथॉरिटी को जो अभी हमने देखा, या फिर उसी रीजनल कमीशन को रिपोर्ट सबमिट करेगा। ठीक है, अब ये जो कंप्लेंट है उसे कैसे मिल सकती है, या तो कोई भी कंज्यूमर जो है, उपभोक्ता है, उसने कंप्लेन करी, या फिर सीसीपीए जो सेंट्रल अथॉरिटी है उसने कंप्लेन करी, या फिर जो रीजनल ऑफिस सेटअप किए गए हैं जो अभी हमने देखा उसके कमिश्नर ने भी कोई रिपोर्ट कंप्लेन करी। ठीक है, रिपोर्ट का जरिया किया तो कलेक्टर क्या करेगा, कलेक्टर को वो मैटर उठाना पड़ेगा और वो मैटर उठाने के बाद वो एक इन्वेस्टिगेशन करेगा, उस रिपोर्ट को सेंट्रल अथॉरिटी या फिर कमिश्नर को पेश करेगा। यदि सेंट्रल अथॉरिटी ने मामला रेस किया है तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को किसे रिपोर्ट सबमिट करना पड़ेगा, सेंट्रल अथॉरिटी को। यदि कमिश्नर ने मैटर रेफर किया है तो उसे कमिश्नर को रिपोर्ट सबमिट करना पड़ेगा। बात समझ में आई? सिंपल सी बात है, कलेक्टर का रोल क्या है, इन्वेस्टिगेट करके रिपोर्ट सबमिट करता है। ये ध्यान रखिएगा, ये सेक्शन, सेक्शन 16 इंपॉर्टेंट है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का रोल। नेक्स्ट आता है कंप्लेंट टू अथॉरिटीज।
अब मान लीजिए मैं एक उपभोक्ता हूं, मैं एक कंज्यूमर हूं, मुझे ऐसा लगा भैया मेरे साथ कुछ गलत हुआ है। गलत कैसे हो सकता है? तो जो भी मुद्दे हमने पहले देखे, ज्यादा प्राइस ली गई, ठीक है, हजार्डियस सब्सटेंस को बेच दिया गया मुझे, मेरे राइट्स का ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है, मिसलीडिंग एड में लगाया गया, या किसी भी प्रकार जो हमने प्रीवियस सेक्शंस में पढ़ा है, किसी भी प्रकार से कंज्यूमर राइट यानी कि उपभोक्ता के अधिकारों का हनन होगा, वॉयलेशन होगा, तो क्या होगा? मैं कंप्लेन कर सकता हूं। वो कंप्लेन कैसे कर सकता हूं? मैं या तो लिखित में दे सकता हूं, या तो इतने सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडियम है, ईमेल कर सकता हूं, कंज्यूमर पोर्टल्स में जाके मैं डायरेक्ट उनकी वेबसाइट में शिकायत कर सकता हूं, या कोई पोर्टल के जरिए भी कर सकता हूं। यदि इन दोनों माध्यम से मैं शिकायत करूं, कहां कर सकता हूं? सबसे पहले अपने डिस्ट्रिक्ट के कलेक्टर को कर सकता हूं, अपने रीजन के कमिश्नर को कर सकता हूं, या फिर सेंट्रल लेवल की अथॉरिटी सीसीपीए को भी शिकायत कर सकता हूं। बात समझ में आई? तो अगली बार कभी भी आपके अधिकारों का हनन होगा तो आपके पास तीन महत्वपूर्ण एरियाज हैं, तीन एरियाज, तीन लोगों के पास अथॉरिटी है आपकी कंप्लेन लेने की। तो ध्यान रखिएगा, next time you are being violated and your rights are being violated, आप किसको कंप्लेन करोगे? कलेक्टर को कर सकते हो, सीसीपीए को कर सकते हो, या फिर कोई भी जो रीजनल ऑफिस सेटअप किया गया है उसके कमिश्नर को डायरेक्ट कंप्लेन कर सकते हो, या तो लिखित में कर सकते हो, या तो क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम में। सेक्शन 17 बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेंट्रल अथॉरिटी जो बनी उसके क्या-क्या फंक्शंस हैं, क्या-क्या पावर्स हैं, उसकी शक्तियां एवं कार्य, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो यार जो फंक्शंस है ना वो सिंपल हैं, जैसे कि इन्हें भी वही काम करना है जो हम पिछले में काउंसिल्स की बात करे थे, सेंट्रल काउंसिल या स्टेट या डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, ठीक है, कंज्यूमर काउंसिल की बात किए थे। लेकिन ये जो काउंसिल्स थी ये क्या करती थी, सिर्फ रिकमेंडेशन देती थी, सिर्फ और सिर्फ सरकार को एडवाइस करती थी। लेकिन जो सीसीपीए है, सेंट्रल अथॉरिटी, ये क्या कर सकती है, ये एक्शन भी ले सकती है। ये दोनों के बीच में अंतर है। बात समझ में आई? तो इनका भी जो काम है वो यही है कि इन्हें क्या करना पड़ेगा, जो भी कंज्यूमर के अधिकार हैं उनको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, उनके बारे में लोगों को जागरूकता फैलानी पड़ेगी, नंबर वन। दूसरी चीज, यदि कोई अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, ऐसे व्यापार की प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया फॉलो कर रहा है या प्रथा फॉलो कर रहा है जो लॉ के अधीन नहीं है, उसके एक्शन उसके अगेंस्ट ले सकता है। कोई गलत या मिसलीडिंग एड फॉलो कर रहा है, गलत इंफॉर्मेशन दे रहा है या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को छुपा रहा है, ऐसे सभी केसेस में क्या कर सकते हैं, ये सीसीपीए जो है अथॉरिटी एक्शन ले सकती है। या फिर कोई भी पर्सन किसी कंपनी के बिहाफ में गलत इंफॉर्मेशन फैला रहा है, जैसे कि याद कीजिए कल मैंने आपको बताया था, बहुत सारे क्या होते हैं, ब्रांड एम्बेसडर्स होते हैं। ब्रांड एम्बेसडर्स क्या करते हैं?
कंपनी से पैसा लेते हैं, उस आइटम को प्रमोट करते हैं। फेयर एंड लवली, काले से गोरे हो जाओ, ठीक है, ऐसा होता है। तो इसके लिए एक अथॉरिटी बनाई गई है। सीसीपीए, आप यदि पेपर पढ़ते रहोगे तो आपको आमतौर पर मिलेगा सीसीपीए ने इस प्रोडक्ट पर इतनी पेनाल्टी लगा दी, ठीक है, क्योंकि वो गलत ऐड दे रहा था इस सेलिब्रिटी को। जैसे कुछ समय पहले मैंने देखा था एक न्यूज, अक्षय वारसी और उसकी वाइफ, उसको क्या किया था, बैन कर दिया गया था कि वो गलत शेयर को प्रमोट करते थे। जिस शेयर्स में उनको खुद में फायदा आता है वो सर, वो क्या बोलते थे लोगों को जाके, भैया ये शेयर करो, ये शेयर खरीदो। और उसके बाद जैसे ही लोग शेयर खरीदने लगते थे, शेयर की प्राइस बढ़ती थी। उसके बाद वो क्या करते थे, अपना जो इन्वेस्टमेंट किए थे उसे बेच देते थे। इसे बोलते हैं पंप एंड डंप स्कीम। तो बेसिकली होता क्या था, हालाँकि ये टॉपिक से थोड़ा सा हम भटक रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ पंप एंड डंप स्कीम क्या होता है। बहुत बार क्या होता है, क्योंकि आप लोग नॉर्मली ट्वेंटीज में होंगे, आप लोग मैक्सिमम लोग जितने भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, इस समय बहुत लोगों को लगता है कि स्टॉक मार्केट के हम आ, इन्वेस्ट कर देते हैं, कुछ पढ़ते पढ़ते इनकम जनरेट हो जाएगी, ऐसा बहुत लोगों में आता है। तो कभी भी करें, कोई आ, गलत बात नहीं है यदि हम अपने फाइनेंशियल अवेयरनेस से सही तरीके से लिटरेट होके प्रॉपर रिसर्च करके कर रहे हैं तो कुछ नहीं, लेकिन ऐसी पंप एंड डंप स्कीम से हमेशा बचें। ये जो है ये ऑफ द टॉपिक, क्योंकि बहुत बार अपने इंसेंटिव की वजह से लोग क्या करते हैं, आपको एक स्टॉक खरीदने के लिए पुश कर सकते हैं और जैसे ही उनको बेनिफिट मिलेगा, शेयर्स की प्राइस बढ़ने लगेगी, वो एग्जिट मार देंगे और आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे सभी में क्या कर सकते हैं, सीसीपीए रोक लगा सकती है। जैसे मैंने आपको अरशद वारसी और उसकी वाइफ का एग्जांपल बताया था, उन्हें बैन कर दिया गया कि अब आप कोई भी स्टॉक को प्रमोट नहीं कर सकते कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए। ठीक है, तो ये सब चीजों में ये क्या कर सकते हैं, ये क्या कर सकते हैं, एक इंक्वायरी लॉन्च कर सकते हैं। ठीक है, एक सेफ्टी नोटिस, मान लो कोई खतरनाक प्रोडक्ट से डील कर रहे हैं, जैसे हजार्डियस प्रोडक्ट, तो हजार्डियस प्रोडक्ट के केस में क्या कर सकते हैं, ये एक सेफ्टी नोटिस जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट आप देखोगे जागरूकता के लिए कैंपेन लॉन्च कर सकते हैं, किसी एनजीओ के साथ इन्वॉल्व हो सकते हैं, सरकारी संगठनों के साथ, गैर सरकारी संगठनों के साथ इन्वॉल्व हो सकते हैं और लोगों को इंफॉर्मेशन देंगे। ठीक है, नेक्स्ट है मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट्स को भी ये क्या करते हैं, एडवाइस देते हैं। तो इस तरीके से कुल मिला के क्या है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण काम करते हैं। एक्शन ओरिएंटेड स्टेप, ये स्टेप्स लेते हैं जिसमें ये क्या कर सकते हैं, कंप्लेंट भी फाइल कर सकते हैं किसी भी कमीशन को। कंप्लेंट फाइल करने का जो कमीशन का तरीका है, तीन कमीशन है, आगे हम पढ़ेंगे। एक नेशनल लेवल पर होती है, एक स्टेट लेवल पर होती है, एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पर होती है। तो ये जो होता है मनी के हिसाब से कंप्लेंट डिसाइड की जाती है। तो ये जो अथॉरिटी है ये क्या कर सकती है, यदि फाइन लगाना है तो इन कमीशन को अपील कर सकती है और कमीशन फाइनली पेनाल्टी लेवाई करती है। ठीक है, बात समझ में आई। साथ ही साथ जितने भी अच्छे स्टेप्स हैं, मान लीजिए कोई इंपॉर्टेंट स्टेप्स है किसी कंट्री ने लिया है, किसी एरिया ने लिया है, उसको ये स्टैंडर्ड प्रैक्टिस की तरह प्रमोट करते हैं। तो कुल मिला के जो महत्वपूर्ण काम है वो क्या है, कंज्यूमर के अधिकारों के बारे में सोचते हैं, अलग-अलग लोगों के साथ, चाहे मिनिस्ट्रीज हो, गैर सरकारी संगठन हो, उन लोगों के साथ रिकमेंडेशन देते हैं, उनको सुझाव देते हैं कि ये सारे स्टेप्स को आप इनकॉर्पोरेट करो। गलत जो करता है उसके लिए क्या करते हैं, कमीशन के सामने कंप्लेन फाइल करते हैं और इस तरीके से ये लोगों को जागरूकता, लोगों में जागरूकता फैलाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं power of central authority to refer the matter to investigation और टू अदर रेगुलेटर। जांच के लिए किसी भी रेगुलेटर के लिए मैटर रिफर कर सकते हैं। तो सेंट्रल अथॉरिटी को क्या हुआ, एक कंप्लेन मिली, या फिर वो खुद में यानी कि सुओ मोटो, ठीक है, ऐसा कर सकता है, खुद ब खुद ले सकता है, या तो कोई कंप्लेन मिली, कंप्लेन हमने देखा, लोग भी कर सकते हैं, मैं और आप भी कर सकते हैं। हम डायरेक्ट सेंट्रल सीसीपीए को या सेंट्रल अथॉरिटी को कंप्लेन करें, तो इन्होंने क्या किया, एक, अ, इन्वेस्टिगेशन बैठाई। तो सबसे पहले ये क्या करेंगे, ये एक प्रिलिमिनरी, प्रिलिमिनरी यानी कि एक इनिशियल जांच बैठाएंगे, इंक्वायरी बैठाएंगे। इस जांच से क्या मतलब होता है कि ये प्राइमा फेशिया, प्राइमा फेशिया मतलब ऊपर ऊपर से देखेंगे कि भैया इस मामले में कोई सब्सटेंस है कि नहीं, क्या ये मैटर को और इन्वेस्टिगेट करने की जरूरत है कि नहीं। यदि आंसर आता है यस, तो फिर क्या करेंगे, ये रेगुलेटर को मैटर रिफर कर देंगे। तो सबसे पहले मान लीजिए कोई कंप्लेन आई, तो इस कंप्लेन को सीसीपीए को रिफर कर दिया गया, ठीक है, या तो ये खुद ब खुद उठा लिए कोई कंप्लेन। यदि सीसीपीए को ऐसा लगता है भैया इसमें कोई तवज्जो नहीं है, तो ये क्या करेंगे, इस मैटर को खारिज कर देंगे, नो ये फर्जी कंप्लेन है। बहुत बार ऐसा होता है यार, बिजनेस को ब्लैकमेल करने के लिए, बड़े लोगों को ब्लैकमेल करने के लिए, उनसे पैसा ऐंठने के लिए फर्जी कंप्लेन फाइल की जाती है। तो उसके लिए प्रोसेस है, क्योंकि एक बार यदि आपके खिलाफ पेपर में आ गया, बड़ी कंपनी का सोचिए, आ गया कि सीसीपीए इस चीज में इन्वेस्टिगेट कर रही है, शेयर प्राइस क्या होगी, बहुत तेजी से गिर जाएगी, लोगों का कॉन्फिडेंस हिल जाता है आपके ऊपर से। इस वजह से एक प्रिलिमिनरी इंक्वायरी की जाती है, यदि उसमें कोई भी घपला नहीं होता है तो इंक्वायरी फर्दर नहीं की जाएगी। लेकिन यदि सेंट्रल अथॉरिटी को लगता है भैया कुछ तो है गड़बड़, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, एक इंक्वायरी बैठाएंगे और उसके बाद रेगुलेटर को मैटर रिफर करेंगे। अब जब रेगुलेटर इंक्वायरी करेगा तो उसको बहुत सारे अधिकार मिलते हैं, वो सारे डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट कर सकता है, साथ ही साथ आ, किसी को भी प्रोड्यूस कर सकता है, भैया आप सामने आओ, गवाही दो, जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसको आंसर करो। ये सब करने के बाद, एक इन्वेस्टिगेशन लॉन्च करने के बाद, एक पूरी की पूरी जांच करने के बाद ये क्या करता है, एक रिपोर्ट सबमिट करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सेक्शन 20 क्या होगा, power central authority to recall goods, आपने बहुत बार देखा होगा।
कल ही मैंने पढ़ा कि किया की कुछ कार्स हैं, सेल्टोस कार की कुछ सीवीटी वेरिएंट्स को वापस रिकॉल किया जा रहा है, उनमें कुछ गड़बड़ पाई गई है। तो ऐसा क्या होता है, कई बार जो होती हैं कंपनीज खुद ब खुद और कई बार प्रेशर में आकर, इन रेगुलेटर्स के प्रेशर में आकर जो गलत प्रोडक्ट बेचे हैं, गलत प्रोजेक्ट प्रोडक्ट मतलब जो हानिकारक हो सकते हैं, जो जान को खतरा कॉज कर सकते हैं, प्रॉपर्टी को डैमेज कर सकते हैं, ऐसी केस में क्या बुलाया जा सकता है, वापस लेने के लिए मजबूर कर सकता है ये केंद्रीय प्राधिकरण। ठीक है, वापस रिकॉलिंग ऑफ गुड्स या कोई सर्विसेज हैं उनको भी वापस हटाया, मना करा जा सकता है। नेक्स्ट है, यदि कोई भी मॉनिटरी नुकसान हुआ मुझे तो उसका रिएम्बर्समेंट कौन बोलेगा, वो कंपनी से वसूल करके कंज्यूमर को दिया जाएगा, रिएम्बर्समेंट किया जा सकता है। लेकिन मान लो कुछ ऐसी चीज हो गई जो बियॉन्ड रिपेयर हो गया, तो उस सर्विस को कंटिन्यू करने से मना कर जा सकता है, डिसकंटिन्यू करने के लिए ऑर्डर भी दे सकता है ये सेंट्रल अथॉरिटी। समझ रहे हो कितना पावर है सेंट्रल अथॉरिटी के पास? तो आपके जो एग्जाम में है दो तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं। एक क्वेश्चन आ सकता है जो दो नंबर का आएगा, जैसे कि explain section 20 of Consumer Protection Act 2019, ऐसा आ गया, with respect to power of CCPA, ठीक है, या सेंट्रल अथॉरिटी। ये एक क्वेश्चन आ गया। तो इसमें क्या पूछ लिया गया, स्पेशल सेक्शन 20 पूछ लिया गया, जहां पर पावर ऑफ रिकॉल है। लेकिन क्या सिर्फ यही है सेक्शन? हमने बहुत सारे अदर सेक्शंस पूछे, पढ़े, तो अदर में क्या आ सकता है, एक आपको ऐसे भी प्रिपेयर करना है, explain in detail the powers of and functions of central authority. तो इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, जितने भी सेक्शंस हमने पढ़ा वो सारे के सारे सेक्शंस को आपको डिटेल में कवर करना है। ठीक है, तो कोशिश करिएगा इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें, दोनों को अटेम्प्ट करने की कोशिश करिएगा। जो ये वाला रहेगा ये कम वर्ड्स में लिखिएगा, दो नंबर या चार <clears throat> चार नंबर के हिसाब से, और इसको जो है हंड्रेड वर्ड्स के हिसाब से लिखिएगा। ठीक है, ट्राई करिएगा, आंसर लिखने से आपको जरूर बेनिफिट मिलता है मेंस में। नेक्स्ट हम बात करते हैं, तो ये रिकॉल वाला भी प्रोविजन है। नेक्स्ट हम बात करते हैं power of central authority to issue direction. <coughs> यदि मान लो कोई फॉल्स या मिसलीडिंग एड कर रहा है तो भी उनको क्या है, ऑर्डर दे सकता है।
क्या ऑर्डर दे सकता है केंद्रीय प्राधिकरण कि भैया दो चीज, सबसे पहले आप हटा दो इस एड को। उसके बाद भी लगा कि भैया बस हटाने से बड़ी बात नहीं है। अभी आप देख रहे होगे न्यूज़पेपर में एक केस चल रहा है पतंजलि का, देखा है किसी ने? न्यूज़पेपर पढ़ते रहोगे तो सारी चीज से रिलेट करते रहोगे। तो पतंजलि ने कुछ कोरोना के समय फेक गलत एडवर्टाइजमेंट किए थे, हमारी दवाई खाने से ऐसा ऐसा हो जाता है, ठीक है। अब सुप्रीम कोर्ट ने डांट लगाई कि आपने किस बेसिस में ऐसा क्लेम किया, तो बहुत बार बचते रहे। फिर सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि आप एक माफीनामा जारी करो जिस न्यूज़पेपर में आपने पब्लिश किया था। तो इन्होंने क्या किया, जो एडवर्टाइजमेंट था वो तो भैया बड़े पेज का था पूरा, और जो माफीनामा दिया वो इस एड में एक छोटा सा किनारे में दे दिया, इतना सा माफीनामा दे दिया। अब हमारा सुप्रीम कोर्ट बेवकूफ थोड़ी है, ऐसा ही ऑनरी सुप्रीम कोर्ट थोड़ी बना है। उन्होंने फिर फटकार लगाया कि एड तो इतना बड़ा था, माफीनामा तुम कोने में दे रहे हो, तो करना क्या चाह रहे हो, हमको बेवकूफ समझ रखा है। फिर से फटकार लगाई, फिर पतंजलि ने फिर से एक माफीनामा दिया, इस बार पूरे बड़े एड में। तो ये जो है अभी तक क्या जाता था, सुप्रीम कोर्ट के पास जाता था, लेकिन हर मैटर तो भैया सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकता। यदि छोटा सा मैटर है, एक जिले का मैटर है, तो क्या मैं सुप्रीम कोर्ट जा पाऊंगा? मेरे पास इतना समय है, पैसा है, नहीं जा सकता। तो ऐसे केस में क्या करेंगे, इस अथॉरिटी के पास हम अप्रोच कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या कर सकती है, ये पेनाल्टी लगा सकती है और उसे रिमूव करने का भी आदेश दे सकती है। पेनाल्टी में क्या-क्या लगा सकती है, रेड कार्ड, जो फुटबॉल देखता है वो देखा होगा कि ये एड को भैया तुम बंद करो, डिसकंटिन्यू हो जाओ, मैदान से बाहर निकल जाओ। उसके बाद मॉनिटरी पेनाल्टी लगा सकती है, देखिएगा फाइन 10 लाख रुपए तक, 10 लाख रुपए तक का फाइन लगा सकती है। उसके बाद यदि ये गलती वापस से कंटिन्यू करते हो, एक बार के बाद फिर से यही गलती कर रहे हो, तो ये जो फाइन है 50 लाख रुपए तक का भी जा सकता है। और फिर भी बदतमीजी कर रहे हो तो क्या कर रहे हैं, आपको एक साल तक किसी भी आइटम को प्रमोट करने के लिए बैन लगाया जा सकता है। समझ रहे हो कितना अधिकार है सीसीपीए के अधिकार। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। यदि गलत एडवर्टाइजमेंट होता है तो क्या करा जा सकता है, सबसे पहले उसे हटाने के लिए बोला जा सकता है, डिसकंटिन्यू किया जा सकता है, 10 लाख तक की पेनल्टी लगाई जा सकती है, जो कि फिर से ऑफेंस कमिट करने में 50 लाख रुपए तक बढ़ाई जा सकती है। और फाइनली यदि आ, ऐसा लगता है सेंट्रल अथॉरिटी को, तो एक साल के लिए उस प्रमोटर को बैन भी कर सकती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सर्च एंड सीजर, यानी कि खोज और जब्ती। सिंपल सी बात है यार, अब मान लो मैंने कोई कंप्लेन करी, ठीक है, मैंने कंप्लेन करी, एक प्रिलिमिनरी इंक्वायरी होगी, ठीक है, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी होगी, एक जांच बैठी, और इस जांच बैठने के बाद पता चला आफ्टर प्रिलिमिनरी इंक्वायरी कि कुछ तो गड़बड़ है भैया इस फैक्ट्री में, या जिसके खिलाफ भी मैंने कंप्लेन की है वहां, अ, कंज्यूमर की जो राइट्स हैं उनका कुछ ना कुछ हनन तो हो रहा है। तो क्या किया जाएगा, जो डायरेक्टर जनरल है या फिर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, ये क्या कर सकते हैं, इनको पावर मिल जाता है। आप क्या कर सकते हो, उस जगह पर क्या करोगे, उनके ऑफिस में, उनकी फैक्ट्री में, उनकी दुकान में एंटर कर सकते हो। किसी को भी बोल सकते हो कि भैया जो जरूरी, अ, डॉक्यूमेंट्स हैं वो दिखाओ, किसी चीज को सीज कर सकते हो, ठीक है, और साथ ही साथ जो भी इन्वेंट्री है, जो भी चीज गलत लग रही है उसका नोट बना सकते हो, उनके प्रोसेस को चेक कर सकते हो। क्यों किया जा सकता है कि कहीं इस फैक्ट्री में कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है। लेकिन यहां पर भारत क्या है, एक लोकतंत्र है, तो जिसकी फैक्ट्री है उसको भी कुछ अधिकार मिलता है। उसको यह बोला गया है भैया ऐसा नहीं कि आपकी मशीन को ले गए और लौटा ही नहीं रहे हैं, वो मशीन लौटाने का या कोई भी दस्तावेज रिकॉर्ड लेके गए तो उसे 30 दिन के अंदर लौटाना पड़ेगा, वरना भैया वो फैक्ट्री ओनर कहां जाएगा। फैक्ट्री ओनर को भी तो हो सकता है कई बार ब्लैकमेल करने के लिए ऐसा कर लिया जाए, इसीलिए फैक्ट्री ओनर को भी अधिकार दिया गया है। बात समझ में आई, सिंपल है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अपील का भी अधिकार दिया गया। 30 दिन के अंदर जो भी पर्सन के खिलाफ कार्रवाई की गई है वो अपील कर सकता है, ठीक है। अपील किसे करेगा, सबसे पहले सेंट्रल अथॉरिटी जो है, सेंट्रल अथॉरिटी के जजमेंट को नेशनल कमीशन में अपील करता है। बात समझ में आई, नेशनल सेंट्रल अथॉरिटी के जजमेंट को नेशनल कमीशन में ये अपील कर सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो अकाउंट्स एंड ऑडिट्स हैं, यानी कि लेखा और लेखा परीक्षा, ऑडिट। ये ऑडिट कौन करता है, ये ऑडिट करता है CAG, comptroller and auditor general. इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। पॉलिटी में आर्टिकल 148 में ये पोस्ट मौजूद है, ठीक है। नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक, जितने भी इंपॉर्टेंट स्टेचरी बॉडीज हैं जो कानून के द्वारा बनाई गई हैं, उसमें आप देखोगे मुख्यतः जो ऑडिट, अ, होता है वो कौन करता है, सीएजी करता है। आ, डिटेल में पढ़ेंगे हम पॉलिटी में। अब ये जो सीएजी है ये रिकॉर्ड देता है, भैया इस तरीके से आपको अपने रिकॉर्ड मेंटेन करना है ताकि जब मैं ऑडिट करने आऊं तो आप उस तरीके से मैं चेक करूं। तो ये जो सेंट्रल अथॉरिटी है इसे क्या करना रहता है, सारे डॉक्यूमेंट्स जैसे सीएजी ने बोला, जिस फॉर्मेट में बोला उसे मेंटेन करना रहता है। और जब सीएजी इसकी ऑडिट करता है तो सीएजी क्या करता है, सीएजी एक रिपोर्ट पेश करता है, ठीक है। ये रिपोर्ट किसे पेश करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट को पेश करता है। और ये सेंट्रल गवर्नमेंट इस रिपोर्ट को कहां पर पेश करता है? पार्लियामेंट में, हमारे संसद में पेश करता है, ठीक है। इस संसद में इस रिपोर्ट की चर्चा होती है और फिर यदि कोई डिबेटेबल क्लॉज है तो उसे डिटेल में सर्च करते हैं और यहां से सरकार को क्या किया जाता है? अकाउंटेबल किया जाता है अपने एक्शंस के लिए। बात समझ में आई? तो ये जो है ये है अकाउंट एंड अपील। अब देखिए, अब मैं आपको बता रहा हूं जो क्वेश्चंस मैंने आपको दिया कैसे आप इसको आंसर करने की कोशिश करिएगा। जैसे कि सेकंड वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। बहुत बार क्या होगा, आपको एग्जाम में हो सकता है पर्टिकुलर सेक्शन याद ना रहे। जैसे यहां पर मैं लिखा हूं सेक्शन 20, तो हो सकता है आपको याद ना रहे, तो इस चीज में आप कुछ नहीं कर सकते, ये आपको याद करना पड़ेगा। मैं कोशिश करूंगा लास्ट में मैं एक माइंड मैप बना के आपको दे दूं पूरे के पूरे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस के लिए, ताकि आप उसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा और सिर्फ और सिर्फ वो एग्जाम के पहले वो प्रोविजंस याद कर लीजिएगा, एक बार रिवाइज जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बाकी सारे तो आप लिख सकते हो। ये जो जनरल क्वेश्चन आया ये मैंने आपको पढ़ा दिया है, तो इतना समझ के आप लिख सकते हो। तो जो हमने इसको कैसे लिखते हैं ये एक मैं आपको हिंट देता हूं और जरूर ट्राई करिएगा इसको लिखने की, ठीक है। तो देखिए हमने क्या-क्या फंक्शंस पढ़े, तो जो हमने फंक्शंस पढ़े उसी के हिसाब से इनको अथॉरिटी दी गई है। जैसे कि कंज्यूमर राइट्स के बारे में अवेयरनेस फैलाना, उसको बढ़ावा देना, प्रमोट करना, नंबर वन। दूसरी चीज में अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, ये नंबर टू। तीसरी चीज में क्या है, फॉल्स एडवर्टाइजमेंट। और चौथी चीज में क्या है, इसी से रिलेटेड कोई भी गलत चीज प्रमोट करे। तो इन सारे फंक्शन के खिलाफ इनको फंक्शन को करने के लिए क्या किया जाएगा, एक एक पावर दिया जाएगा। तो इन मेजर के फंक्शंस के अगेंस्ट आप चार या पांच सेक्शन याद कर लो और वही आपका दोनों क्वेश्चन में हेल्प हो जाएगा। बात समझे? तो नहीं समझे तो एक बार हम लोग फिर से ट्राई करेंगे लिखने के लिए। तो I think अभी के लिए इतना ही काफी है। अगली क्लास में हम रिमेनिंग प्रोविजंस को कंटिन्यू करेंगे। ये जो टॉपिक है ये थोड़ा सा लंबा जाएगा तो बट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें घबराइएगा मत। लास्ट में हम लोग कोशिश करेंगे इसको और अच्छे से कंसोलिडेट करके याद कर लें, ठीक है। अभी के लिए इतना ही। Thank you and have a great day.